हेलो फ्रेंड्स, Blockbuster food में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की रेसिपी आप लोगों के बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। इसमें आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी है, बहुत ही सिंपल तरीके से ही आपकी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। आप इसे कम से कम दो से तीन हफ्ते तक रखिए बनाकर। जितनी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएंगे उतने दिन तक आप इसे खा सकेंगे। और चाय की टेंशन आपकी ख़त्म कि चाय के साथ हम नाश्ते में क्या दें। और अगर आप कहीं टूर पर जा रहे हैं तो इसे लेकर जाइए डब्बा भरकर, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। पूरे रास्ते भर आप इसे खाते जाइए। तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इस रेसिपी में सबसे पहले आपको लेना है दो कप मैदा। आप किसी भी चीज़ से उसे कटोरी से या फिर किसी कप से निकाल सकते हैं। और फिर उसमें डालना है आधा कप ऑयल। आधा कप ऑयल से इस डिश में बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्रिस्पीनेस आएगा और मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो आप लोग इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। ये देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा ऑयल का यूज़ किया है ताकि इसमें अच्छे से क्रिस्पीनेस आ सके। मैदे में ऑयल बहुत अच्छा क्रिस्प लाता है। आप कोई भी डिश बनाते हैं मैदे की, उसमें थोड़ा थोड़ा सा ऑयल यूज़ कर लीजिए तो आपकी जो डिश बनेगी बहुत ही अच्छी बनेगी। ये देखिए, आपको ऐसे ही हाथ से मसलना है पूरा अच्छे से और आपको लड्डू लड्डू बनाकर देखना है कि लड्डू बन रहा है कि नहीं बन रहा है। पूरा रब करके अच्छे से, जो मार्केट में आप देखते होंगे समोसे बनते हैं या फिर मठरियाँ बनती हैं, वैसे ही रब कर करके पूरा बढ़िया सा आटे का मिक्सचर बनाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन से बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पर मैंने बड़े दो चम्मच अजवाइन ली है। पूरे में अच्छे से थोड़ा सा हाथों में क्रश करके आपको डाल देना है। काली मिर्च एकदम दरदरी कूट कर डालनी है। कसूरी मेथी डाल देनी है। कसूरी मेथी से मार्केट वाला जैसा टेस्ट होता है एकदम सेम वही टेस्ट आता है। इसमें हम डालेंगे नमक और बहुत ही अच्छे से फिर इसे हम करेंगे मिक्स, ताकि सारी चीज़ें अच्छे से हो जाए मिक्स। अच्छे से रब कर करके बढ़िया से मिक्स करना है। ये देखिए, ऐसे ही रब कर करके मिक्स करना है पूरा, ताकि पूरे आटे में सारी की सारी चीज़ें मिल जाएं बहुत अच्छे से। अब इसको हम पानी से गूँथेंगे। पानी को हम गर्म नहीं करेंगे, ना ही बहुत ठंडा पानी लेंगे। फ़िल्टर वाटर अगर आपके यहाँ तो आप फ़िल्टर से डायरेक्ट निकाल कर आप ये आटा गूँथ सकते हैं। आटे को एकदम सिंपल रखना है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना इसे। और ये रेसिपी सिर्फ बीस रुपये में आपकी बनकर तैयार होगी और आप इसे महीने भर तक खा सकते हैं। अगर ऐसा रहे कि आपके यहाँ कोई ज़्यादा खाता है तो भाई दो से तीन हफ्ते चलेगी, लेकिन हाँ, अगर आप धीमे धीमे खाते हो तो ये बस बीस रुपये में और महीने भर तक चलने वाली रेसिपी है।
आप इसे जितना चाहें उतना बना के स्टोर कर लीजिए, ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होगी, बहुत अच्छे से बनकर ये तैयार हो जाएगी। और ये देखिए, मैंने पाँच मिनट के लिए गूँथ कर अच्छे से आटे को रख दिया और जितना भी ऑयल उसमें बड़ी थाली में लगा हुआ था पूरा अच्छे से इस पर लग गया है। अब सबसे मेन चीज़ आती है, अब आपको लेनी है कैंची। बिल्कुल भी मेहनत नहीं है इसमें, आपको छोटी छोटी सी लोइयाँ भी नहीं बनानी है, बस कैंची से ये देखिए एकदम नए डिज़ाइन की छोटी छोटी सी मठरियाँ बना लेनी है। ये देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइन की कट रही है। आप पूरा ऐसे ही कट करते हुए चले जाइए। जितना भी आपके पास आटा है आप कट कर लीजिए ऐसे ही कैंची से। ये देखिए एकदम नए डिज़ाइन की आपकी मठरियाँ बनकर तैयार हो गई हैं, वो भी कैंची की मदद से। और ये एकदम नई कैंची मैंने ली है, कोई पुरानी कैंची नहीं। अब बस गर्मा गर्म तेल में इन्हें डालना है और पका लेना है। तेल की आंच को पता करने के लिए आप इसमें पहले छोटा सा लोई डालकर देख लीजिए, फिर उसके बाद ये जो हमने बनाई है मठरियाँ नए तरीके की, आप इन्हें इसमें डालिए और बस बढ़िया से फ्राई कर लीजिए। गैस की जो फ्लेम है उससे आप तेज़ ही रखिए, नहीं तो ये मठरियाँ अच्छे से पकेंगी नहीं। ये बहुत पतली हैं, इनको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने में, लेकिन फ्लेम को आप हाई रखिए और हाई फ्लेम पर ही पकाइए। जब इनका कलर चेंज होने लगे तो बस इन्हें निकाल लेना है और इनको ऐसे ही हिलाते हुए पकाना है, आपको इन्हें छोड़ना नहीं है। और ये देखिए बस इस कलर की हो जाए तो आपको निकाल लेना, नहीं तो ये जल जाएंगी। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। और ये लीजिए न्यू स्टाइल की हमारी मठरियाँ बनकर तैयार हो गई। अगर आपको थोड़ा भी इंटरेस्टिंग लगी हो ये रेसिपी तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए ढेर सारा महीने भर का नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया, वो भी सिर्फ और सिर्फ बीस रुपये में। बस इन्हें डब्बे में पैक करके रखिए, चाय के साथ सर्व करिए। वीडियो को लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करिए।